तो फ्रेंड्स, समर सीज़न चल रहा है, गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो आज की video में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ budgies summer season diet plan, जो कि अप्रैल से अगस्त तक आपको अपने budgies parrot को खिलाना है। अगर आप इस पूरी डाइट जो मैं बताने वाला हूँ, इस डाइट को फॉलो करेंगे, अच्छे से पूरी video को देखेंगे, तो आपके budgies parrot को ज़्यादा गर्मी नहीं लगेगी, उनकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी और आने वाले नेक्स्ट सीज़न के लिए पूरी तरह से वो तैयार हो जाएंगे अच्छी ब्रीड करने के लिए। तो video पूरा ज़रूर देखिएगा, video बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Bird dreams. तो दोस्तों, आज जो मैं आपको डाइट बताने वाला हूँ, समर की जो ये डाइट प्लान है budgies parrot का, इसको आपको अप्रैल के महीने से स्टार्ट कर देना है और अगस्त के महीने तक अपने budgies parrot को आपको ये डाइट देनी है। तो इसमें मैं आपको दस ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो गर्मी के मौसम में आपको ज़रूर यूज़ करानी है अपने budgies parrot को। तो पहली चीज़ जो है आपको गर्मियों के दिनों में अपने budgies parrot को जो देना है वो है पुदीना। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर पुदीना जो है किसी भी सब्ज़ी की दुकान पर आपको मिल जाएगा और इसकी तासीर बहुत ज़्यादा ठंडी होती है दोस्तों। तो ये आपके budgies parrot को गर्मी के मौसम में काफ़ी हद तक ठंडा रखेगा। तो इसकी क्वांटिटी जो देनी है आपको एक पेयर के हिसाब से आप एक डंडी दे दें जिसमें दो से तीन पत्ते होते हैं, तो उसके हिसाब से आप अपने budgies parrot को दे सकते हैं जितने भी आपके पास budgies parrot हैं। तो पुदीना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा इस गर्मी के मौसम में budgies parrot के लिए। और दूसरी चीज़ जो आपको यूज़ करानी है अपने budgies parrot को दोस्तों, वो है खीरा। देखिए, खीरा पानी की कमी को काफ़ी हद तक पूरा करता है, बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं खीरे के अंदर। तो आप अपने budgies parrot को जो खीरा दें, उसका देने का सही तरीका ये है कि आप ऐसा साबुत खीरा ना रखें। देखिए, आप स्लाइस बनाइए, पतले पतले स्लाइस काटिए और एक पेयर के हिसाब से एक स्लाइस काट दीजिए पतला सा, और जितने भी पेयर हैं आप उसके हिसाब से आप मॉर्निंग में दे दा करें, वीक में दो बार खीरा। दोस्तों, ये पानी की कमी पूरी करेगा तो आपके बर्ड्स को डिहाइड्रेशन से बचाएगा और विटामिन्स की कमी पूरी करेगा। तो बहुत शौक़ से खाते हैं budgies parrot खीरे को, उसके छिलके को भी बहुत शौक़ से कुतर कुतर कर खाते हैं। तो आप जो है दूसरी चीज़ जो आपको यूज़ करानी है इस गर्मी के मौसम में वो है खीरा। अब आपको दोस्तों तीसरी जो यूज़ करानी है चीज़ अपने budgies parrot को वो है भुट्टा। देखिए, भुट्टे को कॉर्न बोलते हैं, जो हम लोग खाते हैं भुट्टा, वही भुट्टा, लेकिन आपको ऐसा भुट्टा देखकर लेना होगा जब आपके पास अवेलेबल हो जाए तो वह आप भुट्टे को हमेशा जो कच्चा भुट्टा होता है वही आप लिया करें। आप उससे उंगली से दबाकर देख लें, अगर आप दबाकर देखेंगे तो उसमें से जो है दूध सा निकलने लगेगा, ईज़िली वो दब जाएगा आपके नाखून से, तो आपको पता लग जाएगा वो कच्चा है। तो कच्चा जो कॉर्न है भुट्टा वो दिया करें अपने budgies parrot को, बहुत शौक़ से खाते हैं budgies parrot भुट्टे को। लेकिन ये ध्यान रखा करें ज़्यादा क्वांटिटी में बिल्कुल नहीं देना होता है उसको, क्योंकि उससे मोशन वगैरह लग जाएंगे, ज़्यादा खिलाएंगे आप अपने budgies parrot को। तो छोटे-छोटे पीस करके दो तीन पीस आप डाल दिया करें वीक में एक बार अपने budgies parrot को, तो वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है budgies parrot के लिए, साइज़ वगैरह अच्छे से ग्रो होता है budgies parrot का। और चौथी चीज़ जो आपको यूज़ करानी है इस गर्मी के सीज़न में, तो आपको यूज़ कराना हरा धनिया। देखिए अब आपको पालक बिल्कुल भी यूज़ नहीं कराना। देखिए ग्रीन फूड बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है budgies parrot के इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम को भी काफ़ी हद तक सॉल्व कर देता है। तो सर्दियों में तो आप पालक खिला सकते हैं, लेकिन गर्मियों में आप हरा धनिया खिलाएं। इसकी तासीर भी ठंडी होती है, बहुत शौक़ से खाते हैं budgies parrot. तो इसकी क्वांटिटी भी आपको इतनी ही रखनी है दोस्तों कि एक budgies parrot का पेयर है उसके लिए आप एक डंडी ले लें, तो इस हिसाब से जितने भी आपके पास budgies parrot हैं वो दे सकते हैं। वीक में दो बार दें और सभी सॉफ्ट फूड ये जो मैं बता रहा हूँ सभी चीज़ें आपको मॉर्निंग में ही देनी है। और दोस्तों आपको पांचवी चीज़ जो अपने budgies parrot को खिलानी है वो है दोस्तों भीगे हुए है गेहूँ। देखिए भीगे हुए गेहूँ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं बर्ड्स को ब्रीड पर लाने के लिए। अगर आप भीगे हुए गेहूँ दो बार खिलाएंगे वीक में तो बहुत जल्दी आपके budgies parrot ब्रीड पर आ जाएंगे। तो उनको देने की क्वांटिटी यही है कि एक पेयर के हिसाब से आप एक चम्मच दें। आप रात को गेहूं भिगो दें और सुबह को अपने budgies parrot को उनको खिलाने के लिए दे दें। तो एक पेयर के हिसाब से एक चम्मच ले ला करें, जितने भी आपके पास बर्ड हैं तो उस हिसाब से आपको देने हैं। वीक में एक बार या दो बार भी दे सकते हैं, वो भी मॉर्निंग में ही देना है। अब आपको छठी चीज़ जो देनी है दोस्तों वो देने हैं आपको बॉयल राइस। देखिए उबले हुए चावल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, बर्ड्स की ग्रोथ अच्छी होती है, उससे साइज़ भी बड़ा होता है। तो आप उबले हुए चावल जो दिया करें उसमें नमक ना डाला करें, अपने चावल को बॉयल करें और आप अपने बर्ड्स को मॉर्निंग में दे दिया करें। ये भी आप दो बार दे सकते हैं वीक में, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं उबले हुए चावल। और सातवीं चीज़ जो आपको देनी है दोस्तों वो देनी है भीगी हुई रोटी। देखिए भीगी हुई रोटी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है budgies parrot के लिए। तो रात को अगर आपकी कोई रोटी वगैरह बच जाती है तो आप उसको दो चार मिनट के लिए पानी में डुबा कर रखें और उसके बाद अपने budgies parrot को दे दें, तो वो भी बहुत शौक़ से खाते हैं। अब ये सभी चीज़ों की क्वांटिटी इतनी ही रखा करें दोस्तों के budgies parrot जो है आधे घंटे में सब फिनिश कर लें। ऐसा ना हो कि पूरे पूरे दिन आपका सॉफ्ट फूड रखा रहता है तो उससे भाई मोशन वगैरह लगते हैं बर्ड को और सॉफ्ट फूड भी ख़राब हो जाता है, फंगस वगैरह से भी लग सकते हैं उसमें। तो ऐसा ना करा करें, बस इतनी क्वांटिटी में दिया करें कि आपके budgies parrot आधे एक घंटे में सॉफ्ट फूड को कंप्लीट खा लिया करें।
अब आठवीं चीज़ जो आपको देनी है वो दो, देनी है दोस्तों अंकुरित, जो आपको गेहूं अंकुरित करना है और मूंग की दाल। अब उसको करने का तरीका यह है, पहले आप भिगो लें उन्हें कुछ टाइम के लिए, भिगो लें दो तीन घंटे के लिए गेहूं और मूंग की दाल। उसके बाद किसी गीले कपड़े के अंदर उनको रख लें और थोड़े-थोड़े टाइम के बाद उनको गीला करते रहें कपड़े को बाहर से। तो उससे ये होगा ये है कि कुछ टाइम बाद जो है वो अंकुरित हो जाएंगे और उसमें से जो है वो फूट ही आएंगे, उनमें से जो है थोड़ा सा पौधे टाइप के निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो वो जो है आप अपने बर्ड्स को वो भी खिला सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। और दोस्तों आपको जो नेक्स्ट चीज़ खिलानी है वो आपको खिलाना है मूंग की दाल भिगोकर। देखिए मूंग की दाल को आप भिगोकर रख दें और आप एक दिन भिगो दें मूंग की दाल को, और एक दिन भीगने के बाद 24 घंटे बाद आप एक चम्मच एक पेयर के हिसाब से क्वांटिटी रखें और आप अपने budgies parrot को दें। और फ्रेंड लास्ट जो दसवीं चीज़ आपको अपने budgies parrot को इस समर सीज़न में देनी है वो है वाटरमेलन यानी तरबूज। तरबूज को भी काफ़ी शौक़ से खाते हैं bajri tote, और उनके छिलके को भी काफ़ी कुतर कुतर कर शौक़ से खाते हैं। तो आप तरबूज का भी यूज़ कराया करें इस समर सीज़न के दौरान। तो दोस्तों ये एक डाइट प्लान है जो कि आपको फॉलो करना है अप्रैल के महीने से अगस्त के महीने तक। तो आप इसको अच्छे से अपने budgies parrot को इस डाइट के हिसाब से डाइट देते रहेंगे तो आपके बर्ड्स बिल्कुल भी बीमार नहीं होंगे और आने वाले ब्रीडिंग सीज़न के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएंगे और जो ब्रीड करेंगे वो बहुत ज़्यादा अच्छी ब्रीड करेंगे, उनके चिक्स और वो ख़ुद भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगती है तो कर लीजिएगा लाइक। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Okay, good bye.